Today we are going to discuss how to find the sum of product of linear expression. यहाँ पे देखिए हमारे पास ये एक लीनियर एक्सप्रेशन है क्योंकि इसमें x की पावर वन है, ये भी लीनियर एक्सप्रेशन है, ये दोनों का प्रोडक्ट है। अब दो प्रोडक्ट्स हैं हमारे पास यहाँ पे भी और इधर भी, उनका सम करना है हमने, तो वो कैसे करेंगे आइए देखते हैं। इसके लिए हम वर्टिकली एंड क्रॉसवाइज मेथड का यूज करेंगे, जो नंबर्स के लिए आपको बताया हुआ है लास्ट वीडियोस में कैसे करते हैं। तो यहाँ पे भी हम देख लेते हैं थोड़ा सा, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम अपना पहला वाला एक्सप्रेशन लिखेंगे x plus four, इसके नीचे हमने दूसरा एक्सप्रेशन लिख दिया थ्री एक्स प्लस टू। अब ये दो एक्सप्रेशंस का प्रोडक्ट है, ये भी हम देख चुके हैं लास्ट वीडियोस में कि दो एक्सप्रेशंस हैं उनका प्रोडक्ट कैसे करते हैं। यहाँ पर प्रोडक्ट का सम हमें एक साथ करना है। यहाँ पे हमने सम किया, ये दोनों एक्सप्रेशंस लिखे, x प्लस थ्री नीचे लिखा टू एक्स प्लस फोर, ये लिख दिया हमने इस तरह से, और ये हमें प्रोडक्ट कर रहे हैं हम इस तरह से, ये देखिए। तो अब हमें पता है वर्टिकली और क्रॉसवाइज मेथड के बारे में, तो वो हम यहाँ पे यूज करेंगे। इसके थ्री पार्ट्स हो जाएंगे हमारे आंसर के, left, middle and right part. Right part of the answer में क्या करेंगे हम, वर्टिकल मल्टीप्लीकेशन करेंगे, ये जो दो नंबर्स हैं इनका, इन दोनों के और इन दोनों के वर्टिकल मल्टीप्लीकेशन, क्योंकि आपको पता है इसमें इस तरह से एरो सिंबल्स यूज होते हैं वन टू वन वाले। पिछली वीडियोस आप जरूर देख लीजिए अगर आपको ये नहीं समझ आ रहा अच्छे से, vertically and crosswise method की वीडियो। अब देखिए one two one, one means vertical multiplication. देखिए फोर टू ज़ा एट, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, दोनों को ऐड कर लेंगे साथ में, तो एट प्लस ट्वेल्व ये हो गया ट्वेंटी, वो हम साइड पे लिख देंगे। अब मिडिल पार्ट में हम क्या करते हैं, क्रॉस वाइज मल्टीप्लाई और ऐड भी करेंगे। तो देखिए पहले इधर कर लेते हैं cross wise, two into x two x, four three ज़ा twelve, twelve x, twelve x plus two x fourteen x, पहले इसका लिख लेते हैं। अब इधर आ जाते हैं, ऐसे कर लेते हैं cross wise multiplication, four x और इधर हो जाएगा six x, six plus four ten x, ये लिख लिया। ये हमारा मिडिल पार्ट आ गया आंसर का। अब हमें अपना आंसर का लेफ्ट पार्ट निकालना है, उसके लिए फिर से वर्टिकल मल्टीप्लीकेशन जो कॉर्नर में, Three x into x three x square, two x into x two x square, दोनों ऐड कर लेते हैं फाइव एक्स स्क्वायर। तो देखिए हमारा आंसर क्या आया, five x square plus fourteen plus ten twenty four x plus twenty. तो ये हमारा आंसर है। तो बहुत ही इजी मेथड है, इसे आप ओरली भी डायरेक्ट आंसर लिख सकते हैं। जैसे आपने पहले फ़र्स्ट स्टेप का मल्टीप्लिकेशन किया, साथ में ऐड कर लिया, वो लिख लीजिए। फिर आप मिडिल पार्ट निकालिए, मिडिल पार्ट में ये स्टेप लिखने की ज़रूरत भी नहीं है, इनको प्रोडक्ट करते हुए जाएँगे और साथ में ऐड भी कर देंगे। तो इसके अलावा हम ये लिख सकते हैं सीधे। इसी तरह से ये वाला स्टेप, तो इस स्टेप के बिना भी आप ये वाला स्टेप डायरेक्ट लिख सकते हो। तो ये बहुत ही इजी मेथड है, इसकी आप प्रैक्टिस कीजिए। Thank you.